12th result, बारहवीं में सरकारी स्कूलों के छात्रों का दबदबा, देखें टॉपर की सूची। हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड ने जमा दो के परीक्षा परिणाम में सरकारी स्कूल के बच्चों ने प्राइवेट स्कूलों को पीछे छोड़ दिया है।
जमा दो की परीक्षा में हिमाचल प्रदेश के सरकारी स्कूलों के सड़सठ विद्यार्थियों ने टॉप किया है, जिसमें से पचपन लड़कियाँ और बारह लड़के हैं। इसके साथ ही हिमाचल प्रदेश के निजी स्कूलों के 43 विद्यार्थियों ने टॉप किया है, जिसमें से 34 लड़कियाँ और 9 लड़के शामिल हैं। इस बार जमा दो की परीक्षा में सरकारी स्कूलों का दबदबा रहा है। बता दें कि हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड ने जमा दो की परीक्षा का परिणाम शनिवार को घोषित किया। बोर्ड के मुताबिक इस बार बारहवीं का परिणाम उन्यासी प्रतिशत रहा।
वहीं पिछले साल यानी 2022 की बात करें तो उस समय ये तिरानवे दशमलव नौ एक प्रतिशत रहा था। अभ्यर्थी बोर्ड की वेबसाइट पर नतीजा देख सकते हैं। हिमाचल प्रदेश में ग्रामीण क्षेत्रों की सरकारी पाठशालाओं के विद्यार्थियों ने इस बार के परिणामों में स्कूलों का नाम रोशन किया है। बोर्ड के सचिव विशाल शर्मा ने बताया कि शनिवार को घोषित परिणाम में उत्तीर्ण प्रतिशत उन्यासी दशमलव चार प्रतिशत है, जो पिछले वर्ष के उत्तीर्ण प्रतिशत से कम है। रिजल्ट में टॉप पोजीशन पर लड़कियों का दबदबा रहा। सचिव ने कहा कि मेरिट पोजीशन पर सरकारी स्कूलों के विद्यार्थियों का दबदबा रहा है। साइंस स्ट्रीम में ऊना जिला के government senior secondary school Ghannari के ओजस्विनी उपम्यू ने अट्ठानवे दशमलव छह फीसदी अंक हासिल कर टॉप किया है। आर्ट स्ट्रीम में DAV senior secondary school Una की तरनिजा शर्मा ने सत्तानवे दशमलव चार फीसदी अंक हासिल कर टॉप किया है। कॉमर्स स्ट्रीम में सिरमौर के सरकारी सीनियर सेकेंडरी स्कूल सराहन की वृंदा ठाकुर ने अट्ठानवे दशमलव चार फीसदी अंक हासिल कर टॉप किया है।
आठ हजार एक सौ उनतालीस अभ्यर्थी असफल। बोर्ड से मिली जानकारी के मुताबिक जमा दो परीक्षा में एक लाख पाँच हजार तीन सौ उनहत्तर अभ्यर्थी ने परीक्षा में भाग लिया था, जिसमें से तिरासी हजार चार सौ अठारह अभ्यर्थी सफल घोषित हुए। वहीं तेरह हजार तीन सौ पैंतीस अभ्यर्थी की कंपार्टमेंट है। आठ हजार एक सौ उनतालीस अभ्यर्थी फेल हुए हैं।